जय हिंद। BundelkhandNews चौबीस में आपका स्वागत है।
गांव की एक महिला से परेशान एक परिवार ने आज वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक की शरण लेते हुए न्याय किए जाने की गुहार की है। इस मामले को लेकर बरुआ सागर में रहने वाले विजय कुशवाहा तथा उसके परिवार ने वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक से मुलाकात कर उन्हें बताया कि गांव की एक महिला ने उनके भाई पर बलात्कार करने का फर्जी मुकदमा दर्ज करा दिया है। इस मुकदमे में उन्होंने अपने भाई की जमानत कराई। जिस दिन वह भाई की जमानत कराकर वापस लौटे, उसी दिन उसी महिला ने उसके चाचा तथा उसकी भाभी के खिलाफ धमकाने का एक और फर्जी मुकदमा दर्ज करा दिया। विजय का कहना है कि उक्त महिला के आचरण से पूरा गांव बुरी तरह से परेशान है। प्रार्थना पत्र में उसने पूरे मामले की उच्च स्तरीय जांच कर कानूनी कार्रवाई किए जाने की गुहार की है। मवानीपुर सूदखोर से ब्याज पर रुपया लेने ग्रामीण दंपत्ति को उस समय महंगा पड़ गया जब पूरा रुपए लेने के बाद भी उस पर बाकी रुपए निकाल दिए गए। जब हिसाब करने की बात हुई तो पत्नी सहित उसकी मारपीट की गई। ग्राम बुखारा निवासी रामदीन पुत्र रमतू ने कोतवाली में दिए गए प्रार्थना पत्र में बताया कि जरूरत पड़ने पर उसने बड़ागांव निवासी दबनक से कुछ समय पूर्व एक लाख अठहत्तर हजार रुपए उधार ब्याज पर लिए थे, जो जमीन बेचकर पूरे रुपए में ब्याज के चार लाख पचहत्तर हजार रुपए ग्रामीण के सामने पंचायत में चुकता कर दिए गए थे। लेकिन बाद में सूदखोर उस पर रुपए बाकी निकालकर मैं ब्याज के देने की दबाव बना रहा है। आरोप लगाया गया है कि गत रोज सूदखोर ने बड़ा गांव तिगेला पर रोककर उसकी मारपीट करते हुए यदि उसके पास रुपए नहीं है तो उसकी पत्नी को मेरे पास भेज दो, वरना अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना, ऐसा कहकर धमकाया जा रहा है। बबीना थाना अध्यक्ष ब्रजेश बहादुर के नेतृत्व में बबीना के समस्त बैंकों में रविवार की छुट्टी के दूसरे दिन सोमवार को सुरक्षा की दृष्टि से चेकिंग अभियान एवं बैंक के बाहर जो लोग खड़े रहते हैं उनसे पूछताछ की गई। इस दौरान वहां से जाने को कहा गया और कोई काम होने इसे देखकर जो बैंक में पैसे निकालने और जमा करने आए उन्हें अपने आप में सुरक्षा महसूस हुई। जालौन में भीषण गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है, जिसका असर जंगल में दिखाई दे रहा है। गर्मी के कारण कुठौंद क्षेत्र के जंगल में आग लग गई। देखते ही देखते आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। जंगल में लगी आग को जानवर चरा रहे चरवाहों ने देखा। तत्काल दमकल विभाग के साथ पुलिस को सूचना दी गई। जानकारी मिलते ही दमकल विभाग और पुलिस टीम मौके पर पहुंची, जहां दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत करने के बाद आग पर काबू पाने में जुट गए।
बांदा में डी एम और एस पी ने रात में जेल पर छापा मारा। करीब एक घंटे तक दोनों अधिकारी जेल के अंदर रहे। आपको बता दें कि बाहुबली माफिया मुख्तार अंसारी इस जेल में बंद है। उसके सहित सभी कैदियों की बैरकों की तलाशी ली गई। उसके बाद दोनों अधिकारी वापस चले गए। रात करीब नौ बजे अचानक मंडल कारागार में डी एम एस पी पहुंचे। बताया जा रहा है कि आकस्मिक चेकिंग की गई। जेल पहुंचे अधिकारियों ने मुख्तार अंसारी की गतिविधियों और सुरक्षा व्यवस्था की जांच की, साथ ही अन्य बैरकों की भी सघन चेकिंग की गई। तकरीबन ग्यारह बजे दोनों अधिकारी जेल से वापस लौट गए।
पूंछ क्षेत्र के कनैछा गांव निवासी जयप्रकाश अहिरवार का सोलह साल का बेटा पवन कुमार बारहवीं कक्षा में पढ़ता था। सोमवार सुबह पवन घर से कोचिंग के लिए गया था, जिसके बाद वह दोस्तों के साथ गांव से करीब दो किलोमीटर दूर बेतवा नदी में नहाने चला गया, जहां उसकी डूबने से मौत हो गई। नदी में डूबने से बारहवीं कक्षा के छात्र की मौत हो गई। वह घर से कोचिंग के लिए निकला था। इसके बाद वह दोस्तों के साथ नहाने के लिए नदी पर चला गया। बड़ी मशक्कत के बाद शव को नदी से निकाला गया। पुलिस ने शव कब्जे में लेकर झांसी मेडिकल कॉलेज के मुर्दाघर में रखवाया है।